Hello Foodies, मैं हूँ किरण, Home Made Foodie में आपका स्वागत है।
modak या लड्डू भगवान गणेश जी का पसंदीदा भोजन है। इसके पीछे एक प्रसिद्ध कहानी है। भगवान गणेश ने भगवान विष्णु के छठे अवतार के साथ युद्ध किया था। उनकी लड़ाई के दौरान भगवान गणेश का दांत टूट गया था। वह कुछ भी नहीं खा पा रहे थे और उनकी भूख को शांत करने के लिए उन्हें modak दिया गया, जो कि आसानी से वो खा सकें। इससे उनकी भूख शांत हो गई। तभी से modak गणेश जी को बहुत प्रिय हैं। तो उन्हें प्रसन्न करने के लिए चलिए आज हम भी घर में modak बनाकर उन्हें भोग लगाते हैं। तो modak बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है दूध। दूध मैंने वन फोर्थ कप के करीब दूध लिया है और उसी कप से मैंने ये मिल्क पाउडर जो है नाप कर लिया है, ये भी इसमें ऐड कर देंगे। अभी मैंने कढ़ाई को गैस पर नहीं रखा है, तो पहले हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसकी गुठलियों को हम बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। बिल्कुल स्मूथ पेस्ट हम इसका बना लेंगे। ये देखिए, ये एकदम से स्मूथ बैटर की तरह बन गया है। अब चलते हैं गैस की ओर। अब हम इसे गैस पर रख देंगे। लीजिए, अब थोड़ी देर हम इसे गैस पर भूनेंगे। गैस को ऑन कर दिया है। अब इसे हमें लगातार चलाते रहना है, इसे छोड़ना नहीं है। अगर हम इसे छोड़ देंगे तो ये सारा जो बैटर है तले में लग जाएगा। उसी कप से मैंने वन फोर्थ देसी घी जो है लिया है और इसे भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। देखिए, देसी घी डालने के बाद हमारा बैटर और पतला हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे शुगर। शुगर मैंने दो टेबलस्पून के करीब इसमें ऐड किए हैं। शुगर आप अपने हिसाब से भी कम या ज़्यादा, जितना आपको मीठा पसंद है उस हिसाब से इसमें आप डाल सकते हो। और साथ ही इसमें हम डाल देंगे इलायची पाउडर। इलायची पाउडर भी मैंने हाफ स्पून के करीब ऐड कर दिया है। फ्लेवर के लिए आप कुछ भी इसमें और भी केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हो। अब देखिए, बैटर हमारा गाढ़ा हो चुका है और इस तरीके से हम इसे टेस्ट कर लेंगे। हाथों को थोड़ा सा पहले गीला कर लें और इस तरीके से इसकी गोली बनाकर देखें। अगर आपके हाथों को नहीं चिपक रहा है और गोली आसानी से बन रही है तो आपका जो ये khoya है तैयार हो चुका है। देखिए, हमारा khoya बिल्कुल तैयार और कलर भी कितना अच्छा है आया है और साथ में कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। इसे हम एक थाली में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। ठंडा करने के बाद ही हम इसके modak बनाएंगे। ये देखिए, ये सारा हमने इसमें निकाल दिया है।
अब इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। लीजिए, अब हमारा खोआ जो है सारा ठंडा हो चुका है। अब इसके हम, इसके मैंने तीन पोर्शन कर लिए हैं, क्योंकि आज मैं अलग अलग फ्लेवर में आपको modak बताऊंगी। ये मैंने केसर मिल्क इसमें डाल दिया है। गरम दूध में मैंने थोड़ा सा केसर पहले ही डाल के रख दिया था, तो इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। और इसमें अब डालेंगे रेड फूड कलर। तो इसमें आप जैसे शरबत है रूह अफ़ज़ा, वो भी इसमें ऐड कर सकते हो। तो इसमें मैंने फूड कलर डाल दिया है। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे जो है फ्लेवर अलग-अलग तैयार कर लिए हैं। ये येलो कलर बन गया है और ये रेड कलर बन गया है। और ये बनाऊंगी मैं ड्राई फ्रूट के साथ। तो ये पिस्ता काजू वाले modak बनाऊंगी। ये देखिए, ये मैंने ड्राई फ्रूट जो है ये मिक्सी में चर्न कर लिए थे हल्के से, ज़्यादा नहीं इसको पीसना है, ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है। तो इसे इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मिक्स कर लेना है इसे। अब ये है modak स्टैंड मैंने लिया है, इसको अच्छे से पहले ग्रीस कर लेना है और इस मोल्ड को अच्छे से ग्रीस करने के बाद ही हम बनाएंगे, इसे बंद करके। और अब इसमें हम जो है ये थोड़ा सा इसमें डालेंगे मिश्रण। ये देखिए, इस तरीके से इसे दबाना है, दबा दबा कर इसे भर देना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से इसे दबा दबा के भर लेना है। ये देखिए, ये कितनी सुंदर शेप आई है और कितना बढ़िया लग रहा है modak. ये देखिए, बस इसी तरीके से मैंने सभी modak तैयार कर लिए हैं। और इस पर थोड़े से मैंने पिस्ते की कतरन रख दी है और इसे मैंने केसर से गार्निश कर दिया है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी रेसिपी? अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।